So hello everybody, मैं doctor Sumit Gupta, consultant neurologist at Amandeep Hospital Amritsar. तो हर साल उनतीस अक्टूबर को World Stroke Day मनाया जाता है। तो आज उनतीस अक्टूबर को इस World Stroke Day के ऊपर हम stroke के ऊपर कुछ चर्चा करेंगे ताकि लोगों में इसके ऊपर और awareness पहुंच सके। तो stroke एक मेडिकल, एक न्यूरोलॉजिकल emergency है। Stroke मतलब बेसिकली ये दो तरह से हो सकती है, या तो ब्रेन में किसी तरह की खून की नस में क्लॉट हो जाना, जो कि most common type of stroke है, जो कि 80-85% stroke के केसेस होते हैं, और बाकी 15 से 20% जिसमें खून की नस फट जाना, जिसमें हेमरेज भी हो सकता है, मतलब ब्रेन में ब्लीडिंग हो जाती है। तो stroke किन लोगों में ज़्यादा कॉमन है, क्या risk factor है, क्या सिम्टम्स हैं, ये जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और जब ये सिम्टम्स किसी पेशेंट में आए तो इमीडिएटली क्या एक्शन लेना चाहिए इसको prevent करने के लिए या इससे होने वाली जो डिसेबिलिटी है उसको मिनिमाइज़ करने के लिए। तो stroke किन लोगों में ज़्यादा होने का चांस रहता है? सबसे इम्पॉर्टेंट एडवांसिंग एज, ज़्यादा एज में होने का चांस रहता है। मेल्स में ज़्यादा कॉमन है कंपेयर टू फीमेल्स, या कुछ लोगों में जेनेटिकली चांस ज़्यादा होता है। इसके अलावा जिन लोगों में शुगर अनकंट्रोल्ड है, बीपी अनकंट्रोल्ड है, कोलेस्ट्रॉल अनकंट्रोल्ड है, या अल्कोहल कंजम्पशन ज़्यादा है, स्मोकिंग है, कोई किडनी डिजीज़ है या कोई हार्ट डिजीज़ है, इन लोगों में stroke का चांस ज़्यादा रहता है। तो stroke के सबसे कॉमन सिम्टम्स क्या होते हैं जिन्हें कि आप तुरंत पहचानें और पेशेंट को hospital लेके जाएं? तो इसका एक बड़ा आसान सा निमोनिक है जो हम याद रख सकते हैं, जिसे कहते हैं बी फास्ट। तो बी से मतलब सडनली एकदम से कोई बैलेंस में प्रॉब्लम आ जाना या चलने फिरने में प्रॉब्लम आ जाना। ई, ई से मतलब कोई आई साइट रिलेटेड प्रॉब्लम आ जाना, जैसे कि धुंधला दिखना, डबल डबल दिखना। फास्ट, एफ मतलब कि कोई फेस की एक साइड पे ड्रूपिंग हो जाए, मतलब एंगल ऑफ फेस जो है, माउथ जो है, वो एक साइड को नीचे को झुक जाए, तो उसे बोलते हैं फेशियल वीकनेस। ए मतलब कोई आर्म वीकनेस, एक तरफ कोई आर्म या लेग में किसी तरह की कोई कमज़ोरी आ जाना। एस मतलब कि कोई स्पीच संबंधित प्रॉब्लम आ जाना, या आवाज़ लड़खड़ाना, या एकदम से आवाज़ चले जाना, या मरीज़ को जो कह रहे हैं उसको पूरी तरह से वो समझ ना आना, कि वो रेसिप्रोकेट नहीं कर पा रहा कि क्या कहा जा रहा है। और टी मतलब कि इमीडिएटली टेलीफोन करना, एम्बुलेंस बुलाना। तो stroke के केस में जब भी आप किसी मरीज़ में ऐसा कोई सिम्टम्स देखते हैं तो इमीडिएटली पेशेंट को hospital रश करना है, क्योंकि stroke के केस में टाइम is brain.
हर मिनट मिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स की डेथ हो सकती है जो ब्रेन के सेल्स होते हैं। तो जितनी जल्दी पेशेंट hospital आएगा, जितनी जल्दी ट्रीटमेंट इनिशिएट होगा, उतना ही पेशेंट को जो डेफिसिट है, जो कि न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम आनी थी, डिसेबिलिटी होनी थी, वो कम से कम रहेगी और रिकवरी उतनी ही फास्ट होगी। तो अब हम बात करेंगे कि stroke के मरीज़ में हमारे पास treatment options क्या है या इसको फ्यूचर में प्रिवेंट कैसे किया जा सकता है। तो stroke के केस में सबसे इम्पॉर्टेंट है कि कितनी जल्दी पेशेंट को hospital लाया गया है। तो इसमें एक चीज़ होती है विंडो पीरियड, जिसे हम बोलते हैं गोल्डन आवर। तो अगर पेशेंट को within four and half hours वो ट्रीटमेंट, वो इंजेक्शन दे दिया जाए, जिसे कि हम क्लॉट बस्टर बोलते हैं या थ्रोम्बोलिटिक एजेंट बोलते हैं, अगर वो इंजेक्शन दे दिया जाए तो पेशेंट के सिम्टम्स बहुत जल्दी रिकवर कर सकते हैं और पेशेंट को जो डिसेबिलिटी हो सकती थी वो भी प्रिवेंट की जा सकती है। तो stroke के ट्रीटमेंट में इस गोल्डन आवर में जो हम ट्रीटमेंट देते हैं, दवाइयाँ देते हैं, उसके अलावा पोस्ट stroke जो रिकवरी है वो और भी बहुत ज़्यादा फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करती है, जैसे कि रिहेबिलिटेशन जिसे हम बोलते हैं कि stroke के बाद अगर पेशेंट में कोई कमज़ोरी है, कोई बोलने की तकलीफ़ है, तो उसमें फ़िज़ियोथेरेपी कितनी अच्छी हो रही है, स्पीच थेरेपी हो रही है या नहीं, पेशेंट का शुगर कंट्रोल है, बीपी कंट्रोल है, पेशेंट की दवाई बराबर वो ले रहा है या नहीं, दवाई बीच में मिस करते हैं तो फिर से stroke होने का रिस्क उतना ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो एक stroke के मरीज़ में आ, सबसे इम्पॉर्टेंट है बाद में कि वो दवाई रेगुलर ज़रूर ले, जो risk factors थे जिसकी वजह से stroke हुआ उनके लिए भी जो ट्रीटमेंट है वो पूरे प्रॉपर तरीके से ली जाए, क्योंकि अगर हम ये ट्रीटमेंट डिसकंटिन्यू करते हैं तो दोबारा फ्यूचर में अटैक्स होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो I hope कि आपको आज का video इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, आपने कुछ सीखा होगा इससे। तो जल्दी मिलते हैं एक नई video में एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.